मैंने एक न्यू turtle online ऑर्डर किया था जो कि मेरे यहाँ पर आ चुका है, तो अब जल्दी से चलते उसको रिसीव करते हैं। लेकिन उससे पहले मैं आपको अपने इस turtle टैंक का अपडेट दे देता हूँ। यहाँ पर है मेरे दोनों टर्टल्स ईना और मीना। ये दोनों बहुत हेल्दी हैं, एक्टिव है और बहुत तेजी से ग्रो हो रहे हैं। हर समय ये आगे की ओर ही रहते हैं। इनको बस 24 घंटे बस खाना ही चाहिए। अभी भी ये खाना खाने के लिए आगे की ओर आ रहे हैं, तो इनको मैं थोड़ा सा खाना दे देता हूँ। अभी आप देखिए किस तरह ये आगे की ओर आकर खाना खाना शुरू कर देंगे। यहाँ पर ये ग्लास पे पूरा पानी का छींटा उड़ाते रहते हैं हर समय। और यहाँ पर आगे जो आपको फ्रंट ग्लास जितना भी गंदा दिख रहा है सब इन्हीं का करतूत है। अभी ये दोनों खाने में पूरा बिजी हो गए। जब मैंने इन टर्टल्स को मंगवाया था तो इनके साथ इनका एक और पार्टनर था जिसका नाम मैंने डिका रखा था, लेकिन अनफॉर्चुनेटली वो अचानक से उसका डेथ हो गया। बिल्कुल सही था वो और इन्हीं की तरह पूरा एक्टिव था, लेकिन एक दिन जब मैंने सुबह चेक किया तो वो मर चुका था। फिर उसके बाद से ये दोनों ही मेरे पास हैं और मुझे डिका का बहुत याद आ रहा था, तो मैंने सोचा क्यों ना एक न्यू turtle ऑर्डर किया जाए। और इस बार मैंने एक वेबसाइट को ट्राई किया और वहां से मैंने टर्टल्स ऑर्डर किए। कौन से वेबसाइट से मैंने turtle मंगवाया है और आप किस तरह online turtle मंगवा सकते हो उसके बारे में थोड़ी देर में बताता हूं। अभी चलते हैं जल्दी से अपने turtle को रिसीव करते हैं। तो मैं पार्सल को लेकर आ गया अपने घर। अब जल्दी से इस बॉक्स को खोलते हैं और अपने turtle से मिलते हैं, उसको हाय हेलो बोलते हैं। इस बॉक्स के अंदर काफ़ी कुछ है तो जल्दी से एक एक करके निकालते हैं। सबसे पहले तो यहाँ पर ये खाली कपड़ा, इसके अंदर हमारा turtle था जो कि यहाँ से निकल गया है। इस तरह के कॉटन के क्लॉथ को पानी के अंदर थोड़ा गीला करके turtle को इसमें लपेट दिया जाता है ताकि हमारा turtle ट्रेवल के दौरान हाइड्रेटेड रहे। साथ में यहाँ पर turtle फूड भी आ गया है। और भी मुझे एक चीज़ दिख रहा है, turtle नहीं एक और चीज़, ये रहा थोड़ा सा fish फूड। ये थोड़ा बड़े साइज का fish पैलेट है और कंपनी का ब्रांडिंग भी इसके ऊपर किया हुआ है। यहीं से मेरे पास आया है turtle the fish cart. तो अब इसे साइड में रखते हैं और निकालते हैं उसे जिसके लिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, यानी हमारा ये क्यूट सा प्यारा सा नन्हा सा turtle, जो कि इतना सफ़र करने के बाद, इतना ट्रेवल करने के बाद थोड़ा सुस्त हुआ पड़ा है। लेकिन इस turtle का साइज़ मुझे काफ़ी पसंद आया। ये काफ़ी बड़े साइज़ का और हेल्दी turtle मुझे लग रहा है। पिछले बार जब मैंने turtle मंगवाया था तो उस टाइम turtle का साइज़ थोड़ा छोटा था इससे, लेकिन इस बार ये turtle काफ़ी बड़ा है। कॉइन साइज़ का तो नहीं, लेकिन ढाई से तीन इंच का ये turtle है। तो इस turtle के लिए मैं fish कार्ट को thank you बोलता हूँ। ये काफ़ी प्यारा turtle है और मुझे बहुत पसंद आया, तो इसके लिए thank you. ये रहा वो सारा कुछ जो मेरे पास the fish cart से आया है। सबसे प्यारा तो ये मुझे turtle लग रहा है, काफ़ी प्यारी निगाहों से ये मेरे तरफ देख रहा है। इंडिया में बहुत सारे लोग अपने घर पे turtle रखना चाहते हैं और अपने यहाँ के लोकल एक्वेरियम शॉप पे जब वो ढूंढते हैं तो वहाँ पर इंडियन स्पीसीज मिलता है जो कि इलीगल है घर के अंदर रखना। और मेरे पास जो ये turtle the fish cart website से आया है, ये है red ear slider turtle और इसको आप इंडिया में रख सकते हो, ये लीगल है। इनको red eared slider turtle इसलिए बोलते हैं क्योंकि इनके आंख के पीछे कान वाले जगह पर एक लाल धारी होता है और ये turtle अमेरिका से बिलोंग करते हैं, इसीलिए इनको इंडिया के अंदर अपने घरों के अंदर रखने में कोई दिक्कत नहीं है, ये लीगल turtle है। और अगर आप भी इस turtle को ऑर्डर करना चाहते हो तो सबसे पहले आपको गूगल पे सर्च करना है the fish cart dot in. मैं आपको इस वेबसाइट का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा।
फिर जैसे ही ये वेबसाइट ओपन होगा तो यहाँ पर आपको turtle और एक्वेरियम से जुड़ी हुई काफ़ी सारा कुछ देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपको turtle के साथ साथ जितने भी एसेसरीज वगैरह है। फिर स्क्रॉल करते हुए आपको आ जाना है नीचे और यहाँ पर turtle आपको दिख रहा होगा। मैं एक ही turtle ऑर्डर करने वाला हूँ तो इस वाले पर क्लिक करते हैं। जैसे ही ओपन होगा फिर उसके बाद हम क्लिक करेंगे ऐड टू कार्ट पे। फिर यहाँ पर हम ऊपर इस बास्केट के ऊपर क्लिक करेंगे, फिर उसके बाद चेकआउट पे। फिर यहाँ पर आपसे बिलिंग एड्रेस मांगा जाएगा। बिलिंग एड्रेस भरने के बाद आप पेमेंट कर सकते हो। पेमेंट के बाद जैसे एज यूजुअल जैसे दूसरे वेबसाइट से आपके पास कोई चीज़ आता है उसी तरह ये turtle भी आपके पास कुछ दो से तीन दिनों में रिसीव हो जाएगा, या फिर अगर आप किसी बड़े सिटी में रहते हो तो वहाँ पर आपको ये एक दिन के अंदर भी रिसीव हो सकता है। और आप इस turtle का साइज दस रुपए के सिक्के से कंपेयर कर सकते हो। ये कॉइन साइज का turtle नहीं है, ये काफ़ी बड़ा turtle है। अब इसको जल्दी से शिफ्ट करते हैं इस कटोरी के अंदर। यहाँ पर मैं इसे थोड़ा सा पानी पिलाने वाला हूँ क्योंकि ये दो तीन दिनों से बिना पानी के ही है और इसका बॉडी पूरा ड्राई हो गया है। तो थोड़ा थोड़ा करके मैं इसके फेस के ऊपर और इसके सेल के ऊपर पानी डालता हूँ। पानी से इसे काफ़ी अच्छा फील हो रहा है। आप इसके फेस के ऊपर स्माइल देख सकते हो। तो थोड़े देर के लिए मैंने इसे इस कटोरी के अंदर ही छोड़ दिया था पानी के अंदर, और ये बार बार पानी के अंदर अपना मुंह डिप कर रहा था और पानी को पी रहा था। और थोड़े देर में ही यहाँ पर कंफर्टेबल हो गया और काफ़ी अच्छी तरह से मूव करने लगा। अब इसका मूवमेंट फास्ट हो गया है और ये इस कटोरी में नहीं रह पाएगा, तो इसको जल्दी से शिफ्ट करते हैं दूसरे सेटअप के अंदर। तो मिस्टर turtle को करते हैं थोड़ा साइड। मैं इसके लिए इस कंटेनर के अंदर एक टेम्परेरी सेटअप बनाने वाला हूँ। इस सेटअप के अंदर ये कुछ दिनों तक रहेगा। जब इसका थोड़ा मूवमेंट फास्ट हो जाएगा और ये खाना वगैरह अच्छे से खाने लगेगा, फिर उसके बाद मैं इसे अपने turtle टैंक के अंदर अपने बाकी टर्टल्स के साथ शिफ्ट कर दूंगा। यहाँ पर मैं एक स्टोन रख देता हूँ बीच के अंदर, थोड़ा सा बड़ा स्टोन मुझे लेना पड़ेगा ताकि यहाँ पर बास्क कर पाए, ऊपर आकर पानी के बाहर बैठ पाए। तो इस पत्थर को मैं यहाँ पर बीच में रख देता हूँ। और अब इस turtle को शिफ्ट करते हैं उसके टेम्परेरी घर के अंदर। पानी के अंदर थोड़ी देर रहने के बाद ये काफ़ी फास्ट हो गया है, इसका मूवमेंट अब पहले से बढ़ गया है। साथ ही इसका कलर भी मुझे काफ़ी प्यारा लग रहा है। इसका कलर काफ़ी डार्क है, जो कि एक हेल्दी turtle का निशानी है। तो मैंने इसे पत्थर के ऊपर रख दिया, लेकिन थोड़ा सोचने के बाद ये पानी के अंदर उतर गया। तो अभी कुछ देर के लिए मैं इसे यहीं पर छोड़ दूंगा इसी तरह ये यहाँ पर थोड़ी देर में रहेगा। फिर उसके बाद जब ये यहाँ पर एडजस्ट हो जाएगा तो इसको फीड कराकर खाना खिलाकर भी देखेंगे। तो एक घंटे के बाद जब मैं आया तो ये turtle हमारा पत्थर के ऊपर बैठा हुआ था और पानी के अंदर इसने थोड़ा सा पूप भी कर दिया था। तो इसे दोबारा से पानी के अंदर भेजते हैं। अब मुझे ये पहले से काफ़ी बेटर लग रहा है, तो इसे थोड़ा सा खाना खिलाकर देखते हैं। इसके साथ जो turtle फूड आया था वही मैं इसको खिलाने वाला हूँ। तो मैं थोड़ा सा turtle फूड देकर यहाँ से हट गया क्योंकि ये थोड़ा डर रहा था मुझसे। मेरे हटने के बाद इसने खाना खाना शुरू कर दिया और कुछ पैलेट्स को इसने खा भी लिया। और अब शाम हो चुका है, मैंने इसका लाइट ऑफ कर दिया है, थोड़ा सा फूड बचा है तो ये थोड़ी देर बाद शायद खा लेगा इसे भी। तो मैं अब आपसे दो तीन दिनों के बाद मिलता हूँ और आपको इसका अपडेट देता हूँ। तो तीन से चार दिन हो गया है, अब हमारे turtle पूरा एक्टिव भी हो गया है। तो मैं सोच रहा हूँ क्यों ना इसे भी अपने में बाकी टर्टल्स ईना और मीना के साथ छोड़ दूँ। आप देखो किस तरह ये इस न्यू turtle को देख रहे हैं, अभी भाग गया उस ओर। इसका साइज वैसे तो इन दोनों से बहुत छोटा है, लेकिन ये कॉइन साइज का नहीं है।
ये काफ़ी बड़ा turtle है, तो ये यहाँ पर ईना और मीना के साथ रह सकता है। आप देखो मीना किस तरह इसे देख रहा है। तो अपने इस न्यू turtle को मैं जल्दी से शिफ्ट करता हूँ अपने इस turtle टैंक के अंदर, और इसका भी नाम मैं डीका ही रखूंगा, डीका 2.0। अब जल्दी से इसे यहाँ पर शिफ्ट करते हैं। मैं इसे डायरेक्ट ही इस टैंक के अंदर छोड़ देता हूँ। मैं यहाँ पर ऊपर बास्किंग एरिया पे इसे रखता हूँ। तो ये यहाँ पर बास्किंग एरिया पे घूम रहा है और तुरंत ही ये पानी के अंदर चला गया। मीना और मीना भी अभी इसको डिस्टर्ब नहीं कर रहे हैं। होपफुली यहाँ पर इन दोनों के साथ एडजस्ट हो जाएगा। फिलहाल तो ये डर कर पीछे की ओर चला गया है, इसे इस टैंक में एडजस्ट होने में थोड़ा टाइम लगेगा। इन ये दोनों ईना और मीना तो इस पर अटैक नहीं कर रहे हैं, तो थोड़ा टाइम में ये यहाँ पर एडजस्ट हो जाएगा। अभी तो ये दोनों बार बार जा रहे हैं चेक करने और अपने नए फ्रेंड से मिलने। ये यहाँ पर तो अब इसे ज़्यादा डिस्टर्ब नहीं करते हैं, मैं लाइट ऑफ कर देता हूँ। बास्किंग लाइट मेरा ख़राब हो गया था तो मैंने ये कुछ जुगाड़ लगाकर इनको हीट देने के लिए बनाया है। तो अगर आप भी अपने घर पे turtle रखना चाहते हो और आपके यहाँ पे टर्टल्स नहीं मिल रहे हैं, जो मिल रहे हैं वो इलीगल turtle है, इंडियन स्पीसीज है, तो आप the fish cart से turtle मंगवा सकते हो। ये लीगल टर्टल्स है, red eared slider turtles. और आपको मेरा नया turtle कैसा लगा जरूर कमेंट करके बताइएगा और इस वीडियो को लाइक भी जल्दी से कर दीजिए। और अगर आप इस वीडियो पे 1.5 के डेढ़ हज़ार का लाइक का टारगेट पूरा करवाते हो तो मैं जल्द ही tortoise भी लेकर आऊंगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Okay bye.